Hello learners, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम एक english essay writing करेंगे जिसका टॉपिक है Mob Lynching. ये रिसेंटली बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। 2018 में जो मधु Mob Lynching केस था उसका रिसेंटली अभी S C S T special court ने जो है एक जजमेंट पास किया है। इस केस का मैं आपको ब्रीफ बता देती हूँ। इसके अंदर क्या मधु नाम का एक आदिवासी युवक होता है, उसके ऊपर क्या चोरी का इल्ज़ाम लगाते हैं कुछ लोग और तेरह चौदह लोग जो हैं उस मिलके उसकी पिटाई करते हैं, जिसके कारण से जो है उसकी डेथ हो जाती है। तो फाइनली इस, इस केस में जो है अभी जजमेंट पास हुआ है, इसमें जितने भी अक्यूज़ जो थे उनको सेवन ईयर का इम्प्रिजनमेंट दिया है। तो इस कारण से ये टॉपिक जो है अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है और because ये न्यूज़ में है तो there are chances कि ऐसे टॉपिक जो है हमें हमारे एग्ज़ाम्स के अंदर essay writing के अंदर लिखने को आ सकते हैं। तो मैंने इसकी स्टार्टिंग एक कोट के साथ की है, a society with lynch culture needs a big zoo, not for the animals definitely but for the very people themselves. ठीक है, तो नेक्स्ट इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। Mob lynching means any act or series of acts of violence or aiding, encouraging such acts by mob on the grounds of religion, race, caste, sex, place of birth, language, political affiliation or any other related grounds. तो Mob Lynching क्या है? ऐसा कोई एक्ट या कोई सीरीज ऑफ एक्ट्स है जो कि क्या कर रहा है, वॉयलेंस या उसको ऐड, या उस वॉयलेंस में क्या कर रहा है, ऐड कर रहा है या उसको एनकरेज कर रहा है। किस कौन कौन से ग्राउंड्स पे हो सकता है ये? रिलीजन के ग्राउंड पे हो सकता है, रेस के ग्राउंड पे हो सकता है, कास्ट के ग्राउंड पे हो सकता है, सेक्स के ग्राउंड पे हो सकता है, प्लेस ऑफ बर्थ, लैंग्वेज या पॉलिटिकल एफिलिएशन और भी कोई ऐसे कोई रिलेटेड ग्राउंड्स है उनके ऊपर हो सकता है। तो हमें समझ में आ गया कि Mob Lynching होता क्या है। Next, the mob takes law into their hands to punish the purported accused in the interest of justice without following any rule of law. India is witnessing a national crisis of mob lynching for last few years. Mob lynching was unheard. तो क्या mob क्या करती है, वो खुद ही अपने हाथों में कानून को ले लेती है और वो सोचती है कि हम ही इसको सजा दे दें, कानून तो पता नहीं कब सजा देगा, और वो खुद ही अपने आप में justice करना चाहती है। India is witnessing a national crisis of mob lynching for last few years. तो लास्ट फ्यू ईयर्स में इंडिया के अंदर Mob Lynching के केसेस जो है बहुत ज़्यादा राइज हुए हैं। Mob lynching was unheard until the national media began reporting the incidents from some part of the country. The Dalits were lynched because of being born low caste. Muslims are lynched for the religion they belong. Young men and women lover are lynched in the name of love jihad. Christians in the name of conversion or whether it is for disrespect for cows or eating beef. तो जो Mob Lynching है वो अनहर्ड था until the national media began reporting. मतलब कि Mob Lynching के केसेस पहले भी होते थे पर इतनी ज़्यादा उनके बारे में रिपोर्टिंग नहीं हुआ करती थी, तो लोगों को इतना पता नहीं था। लेकिन जब नेशनल मीडिया ने इसके ऊपर रिपोर्टिंग करना चालू की तब से ये ज़्यादा न्यूज़ में आने लगा।
तो यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें लिखी है कि क्या-क्या रीजंस होते हैं कि दलित जो है वो लिंच किए जाते हैं, क्यों? बिकॉज कि वो एक लो कास्ट के अंदर उनका जन्म हुआ है। मुस्लिम्स लिंच किए जाते हैं क्यों? बिकॉज उनका जो रिलीजन है जिससे वो बिलोंग करते हैं। Young man and women love जिहाद के नाम पे, Christians in the name of conversion के नाम पे, डिसरिस्पेक्ट फॉर काउ और ईटिंग बीफ। तो ये कुछ कुछ इंसिडेंट्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं। अब नेक्स्ट इसके मेन बॉडी पे आते हैं। The word lynching is of foreign origin was first use by two Americans name Charles Lynch and William Lynch to describe extra judicial authority expected by private people, but the word lynching is not alien to India. यहाँ पे मैंने वर्ल्ड लिख दिया है पर ये वर्ड लिंचिंग है, है ना। तो अपन ने इसकी हिस्ट्री देखी अभी कि जो लिंचिंग है वो क्या है, फॉरेन ओरिजिन का है, और फर्स्ट यूज किसने किया था, टू अमेरिकन्स जिनका नाम था Charles Lynch and William Lynch. ये, ये लोग तो पता है क्या करते थे, ये लोग जो अगर कोई ऑफेंस कर देता था ना तो ये लोग बिलीव कर देते कि ये खुद ही उसको पनिशमेंट दे दे instead of following rule of law, ये खुद ही उसको पनिशमेंट दे के उसको हैंग कर देते थे। तो ये कॉन्सेप्ट जो है वहाँ से आया था ये। The first case reported in India relating to lynching in year 2006 in state of Maharashtra, where due to land dispute the members of family killed by 50 villagers. जैसा मैंने पहले बताया था कि केसेस तो पहले भी होते थे, लेकिन जब से रिपोर्टिंग होने लगी उसके बाद पहला केस जो रिपोर्ट हुआ इंडिया के अंदर वो ईयर 2006 में हुआ। और वो पहला केस कहाँ का था, स्टेट ऑफ महाराष्ट्र का था, जहाँ पे कोई ज़मीन के ऊपर झगड़ा हो गया था और उसके बाद जो है विलेजर्स जो थे, गांव वाले थे, उन्होंने फैमिली मेम्बर्स को किल कर दिया था। Second, Jharkhand lynching case where 7 man being accused of child lifting. Jharkhand की लिंचिंग केस में क्या हुआ था कि 7 लोगों को मार दिया था और उन पे क्या इल्ज़ाम लगाया था कि वो लोग बच्चा चोर हैं। Dimapur mob lynching where a crowd of 8,000 to 9,000 people stormed the central jail and attacked one of inmates who had been charged with rape. ये जो दादरी वाला था ये नागालैंड का केस है और अगर आप चाहें तो इसका ईयर भी लिख सकते हैं, 2015 का है, है ना। नेक्स्ट जो है Dadri mob lynching, it is a case in which villagers attacked a Muslim man on suspicion of slaughtering a cow. ये दादरी Mob Lynching है, ये भी 2015 का ही है। इसमें जो है विलेजर्स ने अटैक किया मुस्लिम मैन पे, क्या सब, क्या सस्पिशन था कि उसने काउ को जो है उसका जो बीफ वगैरह है वो बे-, बेच रहा है, है ना। अलवर Mob Lynching केस, ये अलवर Mob Lynching ये 2017 का, ये भी बहुत फेमस है। A dairy farmer was killed on suspicion of stealing and butchering cows, ये आप लोगों ने सुना भी होगा। तो इसमें जो डेयरी फार्मर था वो, अ, अपनी जो वो होती है ना जीप, उसके अंदर गायों को भर के लेके जा रहा था, तो रास्ते में उसको रोक के उसको इतना पीट के उसको मार देते हैं वहीं पे।
नेक्स्ट देखते हैं पालघर Mob Lynching केस, ये भी बहुत ज़्यादा फेमस है, 2019 का केस है। In which two Juna Akhara Hindu sadhus and their driver beaten because they mistaken for child stealing. इनको बच्चा चोर समझ के इनको खूब पीटा और फिर इनको मार दिया। After rumour circulated over WhatsApp, और इस, और इसके रूमर कैसे सर्कुलेट हुए थे? व्हाट्सएप के through. The recent Kapurthala Mob Lynching, ये टू, ये 2021 का केस है, where a migrant labour was killed by mob being accused of disrespecting Sikh religious flag. Next paragraph देखते हैं इसका। Mob attacks and vigilantism are on rise in India. There is no denying the fact that misinformation and disinformation are fast becoming a security threat in India. WhatsApp with more than 487 million users has become the largest digital platform for spreading hatred and fake news. And the existing social structure allow this type of malicious content to spread virally. My own sense is that there is a consistent and deliberate attempt on social media platforms to undermine propagation of fake news and rumors. तो ये जो Mob Lynching के केसेस है, सिक्योरिटी थ्रेट इन इंडिया, और व्हाट्सअप जो है 487 मिलियन यूजर्स से लार्जेस्ट डिजिटल प्लेटफॉर्म है, जिसके थ्रू कुछ भी ऐसी न्यूज़ जो है हम कर देते हैं तो वो वायरल हो जाती है, वो न्यूज़ फेक होती है और उसको लोग जो है रियल समझ के इतना वायरल कर देते हैं और उस पर बिलीव करने लग जाते हैं, और उसी कारण से ऐसे इंसिडेंसेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। The Supreme Court of India in the cow vandalism case of Tehseen S Poonawalla versus Union of India pass direction to state government regarding preventive, remedial and punitive measures in respect of Mob Lynching. तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है ये काउ वैंडलिज्म का केस था, इस केस का नाम है Tehseen S Poonawalla versus Union of India. ये बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉ है। इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो है हर एक स्टेट गवर्नमेंट को डायरेक्शंस दिए थे, वो जो है Mob Lynching के रिस्पेक्ट में प्रिवेंटिव, रेमेडियल और प्यूनिटिव मेजर्स ले। The Supreme Court referred Mob Lynching as a horrendous act of mobocracy and asked the parliament to enact a special law to deal with the Mob Lynching. Guidelines have been issued by Supreme Court to curb Mob Lynching until there is a proper law for Mob Lynching. तो गाइडलाइंस इशू की थी और बोला कि इन गाइडलाइंस के थ्रू आप ऐसा कुछ भी बिल लाइए और तब तक ये मेजर्स आप अपनी अपनी स्टेट्स में इम्प्लीमेंट कीजिए जब तक कि हम इस पे कोई प्रॉपर लॉ लेके नहीं आते। Moreover, the Manipur became the first state to introduce its bill against Mob Lynching in 2018. तो मणिपुर स्टेट जो है वो क्या है, वो फर्स्ट ऐसा स्टेट है जिसने कि, अ, Mob Lynching के ऊपर बिल इंट्रोड्यूस किया, और वो कब किया, 2018 में। The Rajasthan government also passed a bill against lynching in 2019. The West Bengal has also Mob Lynching bill. Recently, the Jharkhand Assembly has passed Prevention of Mob Violence and Mob Lynching Bill. Furthermore, National Campaign Against Mob Lynching launched a draft law named Masuka. It proposed that lynching shall be made a non-bailable offense and convicts may be sentenced to life imprisonment.
As of now in our country, there is no explicit law or legal provisions dealing with lynching. However, few sections of Indian Penal Code provides punishment of mob lynching, section 302, 304, 325, 120B namely. तो मणिपुर जो है फर्स्ट ऐसा स्टेट बना जो सबसे पहले जो है Mob Lynching के ऊपर बिल लेके आया, उसके बाद राजस्थान बना, फिर वेस्ट बंगाल बना। अभी रिसेंटली 2021 के अंदर झारखंड भी Mob Lynching के ऊपर बिल लेके आया। उसी के साथ जो national campaign against Mob Lynching है, उन्होंने भी एक जो है ड्राफ्ट तैयार किया और उसका नाम रखा मसूका। उसमें उन्होंने बोला कि Mob Lynching क्या होती है उसको डिफाइन किया और साथ ही में इसके पनिशमेंट के लिए बोला कि इसको एक नॉन बेलेबल ऑफेंस बनाना चाहिए और जो भी कन्विक्ट जो होता है उसको क्या करना है, लाइफ इम्प्रिजमेंट के लिए इन्होंने प्रपोज किया है इसके अंदर। एज ऑफ नाउ हमारी कंट्री के अंदर कुछ भी ऐसा स्पेसिफिक लॉ नहीं है जो सिर्फ Mob Lynching से डील करता है, पर लेकिन अगर कोई भी Mob Lynching का अक्यूज होता है, उसको कन्विक्ट करना होता है, तो हम किसके अंदर करते हैं उसको 302, 304, 325 और 120 बी ऑफ आईपीसी के अंदर करते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं, हम इसमें इसके रीजंस देखते हैं कि Mob Lynching क्यों है, लाइक कंक्लूजन वाला पार्ट है ये। Mob Lynching can occur for a variety of causes. जो कॉजेज अपन ने पहले भी देखे, दलित वाली बात की, ये काऊ स्लॉटरिंग की बात की, ईटिंग बीफ वाली बात की, ये सारी चीज़ें, मुस्लिम्स की बात की अपन ने, लव जिहाद वाली बातें की है। तो in India religious configuration such as Sikh riots, anti Muslim riots in Gujarat और lynching in the name of cow beef, love jihad have had a negative impact on the country. To avoid such situations, persons who are responsible for enforcing the laws must be made aware that they are violating other people's right due to lack of knowledge of justice. Next देखते हैं, the majority of the incidents occurred as a result of the country's government beef ban orders. It might be argued that all lynching motivated by race or ethnicity discrimination against the entire community in violation of Article 14 and 15 of the Indian Constitution. तो मेजोरिटी ऑफ द इंसिडेंसेस क्या हुए हैं, वो ये अपने बीफ बैन ऑर्डर जो किया था गवर्नमेंट ने उसके बाद से वे, मतलब कि हर एक mob जो है वो क्या करती है, वो ये शक करती है कि ये स्लॉटरिंग ऑफ काउ के लिए इन गायों को लेके जा रहा है, इनके बीफ के लिए इन गायों को लेके जा रहा है, और ऐसे शक में जो है वो उस इंसान को मार पीट के उसको डेथ कॉज कर देता है। It might be argued that all lynching motivated by race और एथनिसिटी डिस्क्रिमिनेशन. जितनी भी लिंचिंग होती है वो अब अपन ने ग्राउंड्स देखे थे कि race, religion, place of birth, community, इनके बेसिस पे ही ये सारे डिस्क्रिमिनेशंस होते हैं जो कि वायलेटिव ऑफ आर्टिकल 14 और 15 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है। Current state of mob violence in the country is dreadful. Strict laws to curb mob lynching are the need of the hour. For a democratic country like India, which is a home to different religion, caste and classes of people, a new law will bring change in the legal system and political minds which shall lead to the prevention of this heinous crime.
लास्टली मैंने इसकी एंडिंग एक कोट के साथ की है, there is nothing more foolish, nothing more given to outrage than a useless mob. That's it for today's video. अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो please like and subscribe to my channel. Thank you so much.